ओम शांती ओम शांती आज एक जुलाई दोहजार चौबिस दिन सोंवार की साकार मुरली आईए अब सुनते हैं मीठे मीठे बाप दादा के मधूर महवाक्यों को मीठे बच्चे शांती धाम पावन अत्माओं का घर है उस घर में चलना है तो संपूर्ण पावन बनो प्रश्न बाप सभी बच्चों से कौन सी गैरेंटी करते हैं उत्तर मीठे बच्चे तुम मुझे याद करो तो मैं गैरेंटी करता हूँ कि बिगर सजा खाए तुम मेरे घर में चलेंगे तुम एक बाप से दिल लगाओ इस पुरानी दुनिया को देखते भी नहीं देखो इस दुनिया में रहते पवित्र बन कर दिखाओ तो बाबा तुम्हें विश्व की बादशाही अवश्य देंगे ओम शंति रुखानी बच्चों से रुखानी बाप पूछ रही हैं यह तो बच्चे जानते हैं बाप आया है हम बच्चों को अपने घर ले जाने लिए अब घर जाने की दिल होती है वह है सब आतमाओं का घर यहां सब जीवातमाओं का घर एक नहीं है यह तो समझते हो बाप आया हुआ है निमंतरन पर बुलाया है बाप को हमको घर अर्धात शांती धाम ले चलो अब बाप कहते हैं अपने दिल से पूछो हे आत्माएं तुम पतित कैसे चल सकेंगी पावन तो जरूर बनना है अब घर चलना है और तो कोई बात नहीं कहते पक्ति मार्ग में तुमने इतना समय पुर्शार्थ किया है किसके लिए मुक्ति के लिए तो अब बाप पूछते हैं घर चलने का विचार है बचे कहते हैं बाबा इसके लिए ही तो इतनी भक्ति की है ये भी जानते हो जो भी जीवात्माएं हैं सब को ले जाना है परन्तु पवित्र बन कर घर जाना है फिर पवित्र आत्माई ही पहले पहले आती है अब पवित्र आत्माई तो घर में रह नहीं सकती अभी जो भी करोड़ आत्माई है सबको घर जरूर जाना है उस घर को शांतिधाम वावान प्रस्त कहा जाता है हम आत्माउं को पावन बन कर पावन शांतिधाम जाना है पस कित इसमें मुझने की तो बात ही नहीं, शांतिधाम जहां सब पवित्र आत्माई निवास करती हैं, वह है आत्माई की पवित्र दुनिया, वाइसलेस इनकारपोरियल वर्ल्ड, यह पुरानी दुनिया है सब जीवात्माई की, सब पतित हैं, अब बापाई हैं आत्माई को पावन बनाकर पावन दुनिया शांतिधाम में ले जाने, फिर जो राजयोग सीखते हैं वही पावन सुखधाम में आएंगे, यह तो बहुत सहज है, इसमें कोई भी बात का विचार नहीं करना है, बुद्धी से समझना है, हम आत्माउं का बापाया हुआ है, हमको पावन शांतिधाम में ले जाने, वा जाने का रास्ता जो हम भूल गए थे, सो अब बापने बताया है, कल्प कल्प मैं ऐसे ही आकर कहता हूँ, हे ब बच्चो को पैगाम अत्वा श्रीमत देते हैं, कि बच्चो अभी तुमको क्या करना है, आदा कल्प तुमने बहुत बक्ती की है, दुख उठाया है, खर्चा करते करते कंगाल बन गए हूँ, आत्मा भी सतो प्रधान से तमो प्रधान बन गई है, बस ये थोड़ी बात ही समझने की है, अब घर चलना है वा नहीं, हाँ बाबा जरूर चलना है, वह हमारा स्वीट साइलिंस होम है, यह भी समझते हो, बरोबर अभी हम पती थें, इसलिए जा नहीं सकते हैं, अब बाप कहते हैं, मुझे याद करो, तो तुम्हारे बाप कट जाएंगे, कल्प कल्प यही पैगाम देता हूं, अपने को आत्मा समझो, यह देह तो खलास हो जानी है, बाकी आत्माओं को वापिस जाना है, उनको कहते हैं, निराकारी दुनिया, सब निराकारी आत्माएं वहां रहती हैं, वह घर है आत्माओं का, निराकार बाप भी वहां रहते हैं, बाप आत सबसे पिछाडी में क्योंकि फिर सब को वापिस ले जाना है एक भी पतित आत्मा रहती नहीं है इसमें कोई मुझने वा तकलीफ की बात नहीं है गाते भी हैं हे पतित पावन आकर हमको पावन बनाएं साथ ले चलो सब का बाप है ना फिर जब हम नई दुनिया में पाट रहते हैं बाकी इतनी करोड आत्माई कहां जाकर रहती हैं ये भी जानते हो सत्युग में थोड़ी जीवा आत्माई थी छोटा जाड था फिर व्रद्धी को पाया जाड में अनिक धर्मों की वेराइटी है उसको ही कल्प वरिक्ष का जाता है कुछ भी अगर नहीं समझते ह तो पूछ सकते हो कई कहते हैं बाबा हम कल्प की आयू पांच हजार वर्ष कैसे माने अरे बाप तो सत्य ही सुनाते हैं चक्र का हिसाब भी बताया है इस कल्प के संगम पर ही बाप आकर दैवी राजधानी स्थापन करते हैं जो अभी नहीं है सत्युग में फिर एक दैवी राजधानी होगी इस समय तुमको रचता और रचना का ग्यान सुनाते हैं बाप कहते हैं मैं कल्प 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 के संगम यूगे आता हूँ नई दुनिया की स्थापना करता हूँ पुरानी दुनिया खत्म हो जानी है ड्रामा प्लैन अनुसार नई से पुरानी पुरानी से नई बद्दी है, इसके चार भाग भी पूरे हैं, जिसको स्वास्तिक का भी कहते हैं, परंतु समझते कुछ भी नहीं है, भक्ती मार्ग में तो जैसे गुड़ियों का खेल खेलते रहते हैं, अथाह चित्र हैं, तीपमाला पर खास दुकाने निकालते हैं, अनेका अनेक चित का राजे, फिर बाद में और और धर्म आते हैं, जिससे तुम बच्चों का कनेक्शन ही नहीं है, वे अपने अपने समय पर आते हैं, फिर सबको वापिस जाना है, तुम बच्चों को भी अब घर जाना है, ये सारे दुनिया विनाश होनी है, अब इसमें क्या रहना है, इस बहुत गई थोड़ी रही, टाइम जाता रहता है, योग में नहीं रहे होंगे, तो फिर अंत में वह बहुत पश्चा ताप करेंगे, सजा खाएंगे पद भी ब्रेश्ट हो जाएगा, ये भी तुमको अभी मालूम पड़ा है कि अपना घर छोड़े हमको कितना समय हुआ है, घर जाने लिए ही तो माथा मारते हैं न, बाप भी घर में ही मिलेगा, सत्युग में तो नहीं मिलेगा, मुक्ती धाम में जाने के लिए मनुशे कितनी महनत करते हैं, उसको कहा जाता है भगती मार्ग, अभी भगती मार्ग खलास होना है, ड्रामा अनुसार, अभी मैं तुम को घर ले जाने के लिए आया हूँ जरूर ले जाऊंगा जितना जो पावन बनेंगे उतना उच्पत पाएंगे इसमें मुझने की बात ही नहीं बाप कहते हैं बच्चे तुम मुझे याद करो मैं गैरेंटी करता हूँ तुम बिगर सजा खाए घर चले जाएंगे याद से तुम्हारे विकर्म विनाश होंगे अगर याद नहीं करेंगे तो सजाएं खानी पड़ेंगे पद भी ब्रश्ट हो जाएगा हर पांच हजार वर्श बाद मैं यही आकर समझाता हूँ मैं अनेका अनेक बार आया हूँ तुमको वापिस ले जाने तुम बच्चे ही हार जीत का पाट बजाते हो फिर मैं आता हूँ ले जाने यह है पतित दुनिया इसलिए गाते भी हैं पतित पावन आओ हम विकारी पतित हैं आकर निर्विकारी पावन बनाओ यह है विकारी दुनिया अभी तुम बच्चों को संपूर्ण निर्विकारी बनना है जो पीछे आते हैं वे सजा खा कर आते हैं इसलिए फिर आते भी ऐसी दुनिया में हैं जहां दोकला कम हो जाती है उनको संपूर्ण पवित्र नहीं कहेंगे इसलिए अब पुर्शाद भी पूरा करना चाहिए ऐसा ना हो कि कम पद हो जाए बल रावन राज्ये नहीं है परन्तु पद दो नंबर वार है न आत्मा में खाद पड़ती है तो फिर उसको शरीर भी ऐसा मिलेगा आत्मा गोल्डन एजड से सिल्वरेज्ड बन जाती है चांदी की खाद आत्मा में पड़ती है फिर दिन प्रती दिन जास्ती चीची खाद पड़ती है मुलमे की बाप बहुत अच्छी रिती समझाते हैं कोई नहीं समझते हैं तो हाथ उठाओ जिसने चुरासी जन्मों का चक्र लगाया है उनको ही समझाएंगे बाप कहते हैं इनके चुरासी जन्मों के अंत में मैं आकर परविश करता हूं इनको ही फिर पहले नंबर में आना है जो पहले था वेलास्ट में है उनको ही पहले नंबर में जाना है जो बहुत जन्मों के अंत में पतित बन गया है मैं पतित पावन उनके ही शरीर में आता हूँ उनको पावन बनाता हूँ कितना क्लियर कर समझाता हूँ बाप कहते है मुझे याद करो तो तुम्हारे पाप पस्म होंगे कीता का ग्यान तो तुमने बहुत सुना और सुनाया है परंतु उनसे भी तुमने सद्गति को नहीं पाया बहुत सन्यासियों ने तुमको मीठी मीठी आवाज से शास्त्र सुनाए जिस आवाज को सुनकर बड़े-बड़े आदमी जाकर इकठे होते हैं कंडरस है ना बक्ति मार्ग है ही कंडरस इसमें तो आत्मा को बाप को याद करना है बक्ति मार्ग अब पूरा होता है बाप कहते हैं मैं तुम बच्चों को ग्यान देने आया हूँ जो कोई नहीं जानते मैं ही ग्यान का सागर हूँ ग्यान का जाता है नौलेज को तुमको सब कुछ पढ़ाते हैं, 84 का चक्र भी समझाते हैं, तुम्हारे में सारे नौलिज है, सूल वतन से सूक्ष वतन क्रोस कर, फिर मूल वतन में जाते हो, पहले पहले हैं लक्षमी नारायन की डिनाइस्टी, वहाँ विकारी बच्चे नहीं होते, रावन राज्य ही नही योगबल से सब कुछ होता है, तुमको सक्षातकार होता है, अब बच्चा बन गर्ब महल में जाना है, खुशी से जाते हैं, यहां तो मनुशे कितना रोते चिल लाते हैं, यहां तो गर्ब जेल में जाते हैं न, वहां रोने पीटने की बात ही नहीं, शरील तो बदलना जर बाप को याद करना मुश्किल होता है क्या बाप के सामने बैठे हो न मैं तुम्हारा बाप तुमको सुख का वर्सा देता हूँ तुम यह एक अंतिम जन में याद में नहीं रह सकते हो यहां अच्छी रीती समझते भी हैं फिर घर में जाकर स्रियादी का चहरा देखते हैं तो माया खा जाती है बाप कहते हैं कोई में भी मामत्व नहीं रखो वे तो सब कुछ खत्म होना ही है याद दो एक बाप को ही करना है चलते फिरते बाप और अपनी राजधानी को याद करो दैविगुण भी धारन करने हैं सत्युग में यह गंदी चीजें मा साधी होता ही नहीं बाप कहते हैं विकारों को भी छोड़ दू हम तुमको विश्व की बादशाही देता हूं कितनी आमधनी होती है तो क्यों नहीं पवित्र रहेंगे सिर्फ एक जन्म पवित्र रहने से कितनी भारी आमधनी हो जाती है फल इकठे रहो ज्यांतलवार बीच में हो पवित्र रहे दिखाया तो सबसे उचपद पाएंगे क्योंकि बाल ब्रह्मचारी ठहरे फिर नॉलेज भी चाहिए औरों को आप समान बनाना है सन्यासियों को दिखाना है कि कैसे हामें कठे रहते पवित्र रहते हैं तो समझेंगे इनमें तो बड़ी दाकत है बाप कहते हैं इस एक जन्म पवित्र रहने से 21 जन्म तुम विश्व के मालिक बनेंगे कितनी बड़ी प्राइज मिलती है तो क्यों नहीं पवित्र रह दिखाएंगे टाइम ही बाकी थोड़ा है आवाज भी होता रहेगा अखबार में भी पड़ेगा रेहसल तो देखी है न एक एटम बॉम से क्या हाल हो गया अभी तक होस्पिटल में पड़े हैं अभी तो ऐसे बाम साधी बनाते हैं जो कोई तकलीफ नहीं फट से खतम और यह रेहसल होकर फिर फाइनल होगा देखेंगे फट से मरते हैं वा नहीं फिर और युक्ति रचेंगे होस्पिटल आदी होंगी नहीं कौन बैट खिद्मत अर्थत सेवा करेंगे कोई ब्रामना दी खिलाने वाला नहीं रहेगा बाम छोड़ा खर्लास अर्थक्वेक में सब दब जाएंगे देरी नहीं लगेगी या धेर मनुष्य हैं सत्यूग में बहुत थोड़े होते हैं तो इतने सब कैसे विनाश होंगे आगे चल देखना है वहाँ तो शुरू में नो लाख है फकीर भी तुम हो साहिब भी तुमको प्यारा है अभी सब को छोड़ अपने को आत्मा समझ लिया है ऐसे फकीरों को बाप प्यारा लगता है सत्युग में बहुत चोटा सा जाड़ होगा बातें तो बहुत समझाते हैं जो भी एक्टर्स हैं सब आत्मा अविनाशी हैं अपना अपना पाट बजाने आती हैं कल्प कल्प तुम ही आकर बाप से स्टूडेंट बन पढ़ते हो जानते हो बाबा हमको पवित्र बना कर साथ ले जाएंगे बाबा भी ड्रामा अनुसार बंधा एमान है सब को वापिस जरूर ले जाएंगे इसलिए नाम ही है पांडव से न तुम पांडव क्या कर रहे हो तुम बाप से राज्य भागे ले रहे हो हुबहु कल्प पहले मिसल नंबर वार पुर्शाद था अनुसार अच्छा मीठे मीठे सी किलदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को याद प्यार गुड मॉनिंग और नमस्ते दारना के लिए मुखे सर बाप का प्यारा बनने के लिए पूरा फकीर बनना है देखो भी भूल स्विम को आत्मा समझना ही फकीर बनना है बाप से बड़े ते बड़ी प्राइज लेने के लिए संपूर्ण पावन बन कर दिखाना है वापिस घर जाना है इसलिए पुरानी दुनिया से दिल नहीं लगानी है एक माशुक से ही दिल लगानी है बाप और राजधानी को याद करना है अब आप दादा के बरदान को विस्तार में समझेंगे यदि किसी भी परिस्तिती में प्रसनता की मूर परिवर्दन होती है तो उसे सदाकाल की प्रसनता नहीं कहेंगे प्रामन जीवन में सदा चीरफुल और केरफुल मूर हो मूर बदलनी नहीं चाहिए जब मूर बदलती है तो कहते है मुझे तो एकांत चाहिए आज मेरा मूर ऐसा है मूर बदलती तब है जब अकेले होते हो सदा कंबाइन डूप में रहो तो मूर नहीं बदलेगी स्लोगन कोई भी उत्सव मनाना अर्था त्याद और सेवा के उत्सा हमें रहना ओम शंति